हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल, इसका नाम है piyush Mehta Sir ki classes। ये चैनल स्टार्ट करा है हमने कि कैसे हम आपकी लाइफ में आपको और sucess को मिला सकें, जो आपके fear हैं उनको हटा सकें, जो आपके stress हैं उनको कम कर सकें, और उन सब के लिए एक ही तरीका है, वो है motivation, करेज और confidence. उसी को आपकी लाइफ में और बढ़ाने के लिए हमने स्टोरी के सेशन स्टार्ट करे हैं। This session is one of them. So start करते फ्रेंड्स, आप बोर्ड पे देखेंगे एक टाइटल लिखा हुआ है, गुड डिसीजन, experience और Bad Decision, सही निर्णय, अनुभव और गलत निर्णय। ये तीनों शब्द आपकी लाइफ में बहुत काम आते हैं sucess पे ले जाने में। कैसे काम आते हैं, इसको कनेक्ट करने के लिए मैं आपको एक स्टोरी समझाता हूँ, सुनाता हूँ, और फिर मैं आपको बताऊँगा कि मैं आपसे क्या कहना चाहता हूँ। तो फ्रेंड्स, एक बहुत छोटा आदमी रहता है जो किसी ज़माने में एक कबाड़ी का काम करता है। वो एक पत्रकार के पड़ोस में रहता था। थोड़े सालों में वो बिज़नेस स्टार्ट करके अच्छा सक्सेसफुल आदमी बन जाता है। तो वो जो उसके पास में जो रिपोर्टर रहता था, उसको लगता है यार कि क्यों ना इसकी सफलता का राज जाना जाए, ये ज़मीन से उठ के एक बड़ा इंसान बना है। सो उसके पास जाता है और उससे कहता है, यार मैं आपका इंटरव्यू लेना चाहता हूँ। तो वो उससे कहता है कि बिल्कुल मैं रेडी हूँ, पर मुझे ज़्यादा इंग्लिश नहीं आती। बोले कोई दिक्कत नहीं, आपको जैसी आती है वैसी बोलना। बोले ठीक है। तो इंटरव्यू उससे फर्स्ट क्वेश्चन पूछता है, what is the basic of your success? आपकी sucess का बेसिक क्या है, आपकी सफलता का राज क्या है? तो वो कहता है ओनली टू वर्ड्स। तो रिपोर्टर पूछता है वो क्या? तो बोलता है गुड डिसीजंस, सही निर्णय। तो रिपोर्टर मुस्कुराता है, बोलता है सर ये तो सबकी सफलता का राज है, आदमी सफल वही होता है जो सही निर्णय लेता है, अच्छे निर्णय लेता है। और कुछ बताएं तो कहता नहीं, मेरी सफलता का तो यही राज है, गुड डिसीजन, सही निर्णय। वो कहता है यार ये ऐसे बताएगा नहीं। तो पत्रकार थोड़ा अपना दिमाग लगाता है और उससे सेकंड क्वेश्चन पूछता है, अच्छा आप हमें ये बताएं कि कैसे आप सही निर्णय ले पाएँ, please explain how you are able to take good decisions. तो ना वो सक्सेसफुल बिजनेसमैन बोलता है only one word my brother and that is experience. मैं सिर्फ एक ही शब्द से सही निर्णय ले पाया और उसका नाम है अनुभव। अब पत्रकार फिर शौक हो जाता है, अरे बोले सर अनुभव तो सबके पास होता है, हर सक्सेसफुल आदमी एक experience आदमी होता है, अच्छे डिसीजन लेता है, कुछ तो आपको सर बताना पड़ेगा, कुछ तो आपने किया होगा। बोले नहीं, there is only one word, experience. अब पत्रकार उसको थोड़ा और डिटेल में ले जाता है और उससे बोलता है अच्छा ये बता दीजिए कि experience आपको आया कैसे? तो वो कहता है हाँ ये सही बात है, so I got the experience, मुझे अनुभव मिला सिर्फ दो शब्दों से, and these two words are bad decision, गलत निर्णय।
अब पत्रकार उससे पूछता है, अरे सर ऐसा होता है क्या, कोई गलत निर्णय से सफल आज तक नहीं हुआ? तो बोलता है मैं हुआ। बोले सर कैसे? बोले मैंने गलत निर्णय लिए, उन गलत निर्णय से मुझको अनुभव हुआ और अनुभव से फिर मैं सही निर्णय लेने की अपनी कैपेबिलिटी को डेवलप कर पाया। आप वापस से सुनेंगे, पहले bad decisions, bad decision से फाइंड आउट हुआ experience और उस experience का बेनिफिट लेके उस पर्सन ने क्या लिए, good decision. So now we come to the our moral. तो दोस्तों कोई भी सही निर्णय शुरुआत में नहीं लिया जा सकता, उसके पहले बहुत सारे फेलियर काउंट होते हैं। थॉमस एडिसन ने भी जब इलेक्ट्रिसिटी का बल्ब बनाया था तो उसके पहले वो 1000 बार अपने प्रयोग में असफल हो चुका था। अगर वो पहले प्रयोग में असफल होके और अगर अपनी रास्ते को छोड़ देता तो हमको शायद 10 साल बाद इलेक्ट्रिसिटी का बल्ब मिलता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो लाइफ में वही लोग सक्सेसफुल हैं जो निर्णय लेते हैं, निर्णय लेके गलत होने पर उससे अनुभव लेते हैं और फिर उसको सही निर्णय तक ले जाकर ही सफल माने जाते हैं। तो अगर आपको भी दोस्तों सफलता अर्जित करनी है, आपको भी सक्सेसफुल बनना है, तो आपको डिसीजन मेकिंग सीखना पड़ेगी। आप जो भी डिसीजन लें, अगर वो सही है तो आपको आगे ले जाएगा, अगर वो गलत होगा तो आपको experience देगा और आपको बताएगा कि इस निर्णय से आप आगे नहीं जा सकते, तो फिर आप कोई और निर्णय लेंगे। लेकिन मैं वापस से रिपीट करता हूँ, if you want to be successful then you have to take, you have to start making decisions. अगर आप decisions ले पाएंगे तो ही आप sucess की ओर जा पाएंगे। एक आखिरी मैं आपको एक फ्रेज़ और बताऊंगा फ्रेंड्स, जो आपने भी सुना होगा, बहुत फेमस है। वो कहता है कि गुमराह वो नहीं है जो भटक गए हैं, गुमराह तो वो हैं जो घर से निकले ही नहीं। ठीक है, तो जिसने निर्णय लिए हैं और जो फेल हो गए हैं वो कभी ना कभी सफल होंगे, लेकिन जो इंतज़ार कर रहा है एक सही निर्णय का, वो इंतज़ार ही करता रह जाएगा। अतः आपसे फिर again I request, if you want to be successful then start taking decision without thinking about good और bed. ओके फ्रेंड्स, तो अगर आपको हमारी स्टोरी और हमारा वीडियो और हमारा सेशन पसंद आया हो तो इसको Like करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.